Hello, B.M Sharma_Classes में आपका वेलकम है। आइए इस वीडियो में हम लोग पढ़ते हैं झारखण्ड का इतिहास। ये पार्ट फोर में है जो MCQ स्टाइल में है और इसमें 61 टू 80 MCQs हैं। आप कलम और कागज़ लीजिए और अपना आंसर मिलाते रहिएगा, फिर मेरा वाला से मैच करके अंत में आप कमेंट में बताइएगा कितना आपका करेक्ट हुआ। फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, छोटानागपुर का लोहा कहाँ जाता था? मेसोपोटामिया या चीन या दोनों जगह या दोनों में से कोई नहीं। इसमें आंसर आपका क्या होगा? आंसर होगा मेसोपोटामिया, जो आज का इराक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखण्ड की प्राचीनतम जनजातियां कौन है? चार ग्रुप में है, असुर, बिरजिया, बिरहोर या खड़िया। नेक्स्ट, उरांव, मुंडा, कोल या कांवर। सबर, बैगा, बंजारा और बाथुड़ी या बेदिया, बिझिया, चेरो या करमाली। आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा ये वाला, जिसमें असुर, बिरजिया, बिरहोर, खड़िया। नेक्स्ट, झारखण्ड की सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है? खड़िया या बिरहोर या बिरजिया या असुर। आपका आंसर क्या होगा? आपका आंसर होगा असुर। नेक्स्ट, असुरों के बाद झारखण्ड में प्रवेश करने वाली दूसरी जनजाति कौन थी? कोरबा या मुंडा या चेरो या इनमें से कोई नहीं। क्या आपका आंसर होगा? आपका आंसर होगा कोरबा। नेक्स्ट, चन्द्रगुप्त मौर्य का शासनकाल क्या था? 322 ईस्वी पूर्व से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व तक या 324 ईस्वी पूर्व से 300 ईस्वी पूर्व तक या 326 ईस्वी पूर्व से 302 ईस्वी पूर्व तक या इनमें से कोई नहीं। आपका आंसर क्या होगा? इसमें आपका आंसर होगा 322 ईस्वी पूर्व से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व तक। नेक्स्ट, चन्द्रगुप्त मौर्य के गुरु का क्या नाम था? कौटिल्य या चणक या दोनों नाम था या दोनों में से कोई नहीं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये चणक है, चाणक्य नहीं है। कौटिल्य का एक नाम और भी था, यानी इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा कौटिल्य, चणक नहीं होगा। इसमें कंफ्यूजन मत रखिएगा, चाणक्य रहेगा तब होता है यहाँ पे।
चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद वंश के किस शासक को हराकर मगध में मौर्य वंश की स्थापना की थी? धनानंद या कैवर्त या राष्ट्रपाल या भूतपाल? इसमें आपका आंसर क्या होगा? आंसर होगा धनानंद। कौटिल्य के अन्य नाम बताइए, पहले पढ़ चुके हम लोग इसको। चाणक्य था या विष्णुगुप्त या दोनों या दोनों में से कोई नहीं। क्या आपका आंसर होगा? ये दोनों होगा, यानी चाणक्य भी नाम था और विष्णुगुप्त भी नाम था। नंदों की सेना में झारखंड का क्या शामिल थे? झारखंड के, यहाँ पर थोड़ा टाइपिंग में छूट गया है। नंदों की सेना में इसके बीच में पढ़ लीजिएगा झारखंड, झारखंड पढ़ लीजिएगा। झारखंड के क्या शामिल थे? हाथी या घोड़े या दोनों? क्या थे दोनों? क्या इसका आंसर क्या होगा? तो हाथी, मतलब झारखंड के हाथी जो थे वो नंदों की सेना में शामिल थे। क्लियर। नेक्स्ट है, कौटिल्य की रचना है क्या है? अर्थशास्त्र है या मेघदूत है या दोनों है या दोनों में से कोई नहीं है। क्या आपका आंसर होगा? आपका आंसर होगा अर्थशास्त्र। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में झारखंड को क्या कहा गया है? कुकुट देश, मुरुंड देश, पुंडरीक देश या पुंड देश? क्या आपका आंसर होगा? आपका आंसर होगा कुकुट देश। नेक्स्ट, कौटिल्य के अनुसार कुकुट देश में कैसी शासन प्रणाली थी? राजतंत्रात्मक या गणतंत्रात्मक या दोनों या दोनों में से कोई नहीं। क्या आंसर होगा? आंसर होगा गणतंत्रात्मक। नेक्स्ट है, कौटिल्य के मुताबिक इंद्रवाना की नदियों में क्या प्राप्त होते थे? इंद्रवाना की नदियों से क्या प्राप्त होते थे? लोहा या चांदी या हीरे या ये सभी कुछ। क्या इसमें आपका आंसर होगा? आपका आंसर होगा हीरे। नेक्स्ट, इंद्रवानक संभवतः इन नदियों के इलाका था। किन का था? ईब का था या शंख का या दोनों का या दोनों में से कोई, कोई का नहीं, मतलब किसी का नहीं। आप आंसर दीजिएगा इसमें क्या दीजिएगा? दोनों का, यानी ईब का भी और शंख का भी।
अशोक किसका पोता था? बिंदुसार का या चंद्रगुप्त मौर्य का या रामगुप्त का या इनमें से किसी का नहीं। क्या आपका आंसर होगा? आपका आंसर होगा चंद्रगुप्त मौर्य का। नेक्स्ट, बिंदुसार का कार्यकाल क्या था? दो सौ संतानवे ईस्वी पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व, तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व या दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व या इनमें से कोई नहीं। क्या आपका आंसर होगा? आपका आंसर होगा दो सौ संतानवे ईस्वी पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व। नेक्स्ट, अशोक का कार्यकाल क्या था? ध्यान दीजिएगा, ये बात इंपॉर्टेंट है। तीन सौ बाईस ईस्वी पूर्व से दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व या दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व या दो सौ संतानवे ईस्वी पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व या इनमें से कोई नहीं। क्या आपका आंसर होगा? आपका आंसर होगा दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व से दो सौ बत्तीस ईस्वी पूर्व तक। अशोक का झारखंड की जनजातियों पर किस तरह का नियंत्रण था? प्रत्यक्ष था या अप्रत्यक्ष था या दोनों तरह का था या इनमें से किसी तरह का नहीं था? इसमें आपका आंसर क्या होगा? आंसर होगा अप्रत्यक्ष तरह का। नेक्स्ट, अशोक के किस शिलालेख में समीपवर्ती राज्यों की सूची मिलती है? बारहवें में या तेरहवें में या चौदहवें में या इनमें से किसी में नहीं। इसमें कौन सा आंसर होगा आपका? आपका इसमें आंसर होगा तेरहवें शिलालेख में। फाइनल क्वेश्चन है इस वीडियो का, अशोक के तेरहवें शिलालेख में किसका नाम मिलता है? आठवीं का या मुरुंड का या दोनों का या दोनों में से किसी का नहीं। क्या देना है इसमें आंसर? आपका आंसर होगा आठवीं। इस तरह से ये वीडियो का ये वीडियो एंड करता है। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो के लिए मेरे चैनल को like, share, comment and subscribe करें और बेल आइकन बजाकर ऑल को क्लिक कर दें। Thanks for watching my video. फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।